शहर से दूर एक चंपानगर नामक गाउं था इस चंपानगर नाम के पीछे बहुत ही भूतिया घटना है शहर से दूर होने के कारण यहां दुकान यातायात की बड़ी समस्या थे कोई भी जरूरी सामान लेने जाना हो तो सीधा शहर जाना पड़ता था उसे गाउं में चंपा अपनी छोटी बहन चमेली और बाबा के साथ रहती थी अच्छा बेटा मैं शहर किसी काम से जा रहा हूँ कुछ दिनों में वापस आ जाओंगा तुम दोनों घर का खयाल रखना बाबा मेरे लिए शहर से चाट पकोड़ी लाना और मेरे लिए समोसे और पानी पुरी अच्छा अच्छा लेते आऊंगा तुम दोनों एक दूसरे का खयाल रखना ठीक है और कुछ जरूरत हो तो रामू चाचा के घर चले जाना जी बाबा अच्छा मैं चलता हूँ चमपा और चमेली बाबा को दर्वाजे से विदा करते हैं दीदी हम चाट खाएंगे बड़ा मजा आएगा मजा तो आएगा कुछ दिनों बास चमपा और चमेली के बाबा अपने शहर का काम निप्टा कर गाउं वापस आ जाते हैं और साथ में दोनों के लिए पानी पुरी और चाट पिलाते हैं चमेली बाबा को देखकर बहुत खुश होती है बाबा आ गए बाबा आ गए बाबा बाबा क्या आप हमारे लिए पानी पुरी और चाट लाएं हैं हाँ हाँ बेटा मैं तुम दोनों के लिए धेर सारी पानी पुरी और कचोडिया लाया हूँ चमप और चमेली बड़े मज़े से बाबा के चाट और पानी पुरी खाते हैं चमेली पानी पुरी का आनंद उठाते हुए कहती है काश हमारे गाउं में कोई पानी पुरी वाला होता तो कितना मज़ा आता हाँ चमेली फिर तो हम रोज पानी पुरी खा दे कुछ दिनों बाद गाउं के छोर में मोहन पानी पुरी और चार्ट सेंटर का ठेला दिखाई देता है जो सभी को फ्री में पानी पुरी खिलाता है गाउं में नए नए पानी पुरी सेंटर खुलने और फ्री में पानी पुरी मिलने के कारण सभी लोग वहां जाते है और फ्री में मिल रहा पानी पुरी और चाड का खूब आनंद उठाते हैं और मोहन की तारीब करते हैं वा भाईया, मज़ा आ गया क्या पानी पूरी बनाते हो और फ्री में भी खिलाते हो कितना अच्छा काम करते हो तुम भाई हरे कहां, ये सब तो आपकी महरबानी है और लोगों का पेट भरना मेरा पेशा हाँ भाईया, बड़ा मज़ा आ गया पर सो बाद, आज इतनी स्वादिष्ट पानी पूरी चखी है और खाईये, और खाईये, चाट भी खाईये सब कुछ पूरी है यहाँ मोहन की मुफ्त और स्वादिष्ट पानी पूरी की चर्चा सारे गाउ में थी चमेली भी मोहन पानी पूरी सेंटर गाउ में खुलने और उसके स्वादिष्ट होने की चर्चा सुन रही थी वो दोड़ी-दोड़ी बाबा के पास गई बाबा-बाबा, हमारे गाउ में एक नया पानी पूरी वाला आया है वो सब को free में पानी पूरी खिलाता है लोग कहते हैं उसकी पानी पूरी बड़ी स्वादिष्ट है हमे भे उसकी पानी पूरी खाने चलना चाहिए क्या, मुफ्त में? हाँ दीदी, वो सभी को मुफ्त में पानी पूरी और चाट खिलाता है अरे ये तो गजब हो गया हम कली बात कर रहे थे कि काश गाउं में कोई पानीपुरी वाला होता और आज वो बात सच हो गई अरे वा ये तो बड़ी अच्छी बात है हम कल ही चलेंगे जी बाबा अगले ही दिन से मोहन पानीपुरी सेंटर में भीड बढ़ने लगती है गाउं के सभी लोग मोहन की पानीपुरी और चाड़ चकना चाहते है ठेले के चारों तरुव ग्राहक खड़े पानीपुरी और चाड़ कानद लेते है वा भाईया, मज़ा आ गया क्या पानी पुरी बनाते हो और फ्री में भी खिलाते हो वा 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 कितना अच्छा काम करते हो तुम भाई मोहन भाई मज़ा आ गया हुआ खाईये, खाईये, खूब खाईये बच्चों का भी खिलाईये कितना अजेब जलजीरा है लगता है पीते रहो पीते रहो आहाहा शुक्रिया शुक्रिया और लीजिए वाह मोहन काका जैसी पानी पुरी कभी नहीं खाई कुछे दिनों में मोहन के मुफ्ट में पानी पुरी के चर्चे सारे काउ में थे अगले दिन चमेली बाबा के साथ पानी पुरी खाने के रिए तैयार थी अरे, अब चमपा कहां है? उसे पानी पुरी खाने नहीं चलना चमपा रसोई में कुछ काम कर गई थी वहीं से आवाज आई नहीं बाबा, मुझे थोड़ा काम है आप मेरे ने पानी पुरी पैक करा कर ले आना मैं यहीं खालूंगी अच्छा ठीक है अच्छा ठीक है निदी मैं ले आउंगी दोनों पानी पुरी खाने चल देते हैं वहाँ पहुचने पर उन्हें पता चला कि वहाँ काफी भीड है बहुत से लोग पानी पुरी खा रहे हैं, जिसे देख बाबा और चमेली बहुत प्रसनव हुए, दोनों मोहन के पास गए मोहन तुम्हारी पानी पुरी और चाट के बारे में बहुत चर्चे सुने है जरा हमेदी चाखाओ हम भी तो देखें तुम्हारी पानी पुरी कैसी है चमेली बड़ी खुश थी अरे आईए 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 आओ बेटा आओ ये लो खाओ खूब खाओ और मज़े करो है सब फ्रीम है पेट भर के खाओ ये लो बाबा और चमेली दोनों पानी पुरी खाते हैं और उसके स्वाज में खो जाते हैं वाँ मोहन वाँ जैसा सुना बिलकुल वैसा ही पाया कितनी स्वादिष्ट पानी पुरी है वाँ मज़ा ही आ गया वाँ मोहन का का मज़ा आ गया लोग सच कहते हैं इतनी स्वादिष्ट पानी पुरी तो आज तक न खाई थी थोड़ा जलजीरा और मिलेगा हाँ हाँ क्यों नहीं ये लो और खाओ लो चमेली और बाबा दोनों पेट भर कर पानी पुरी खाते हैं काका आज तो मज़ा आ गया कल फेर आउंगी बिल्कुल बिल्कुल बैटा जरूर आना है बिल्कुल आना अच्छा मोहन एक प्लेट पानी पुरी पैक कर दो बाबा और शमेली चम्पा के लिए पानी पुरी पैक करा कर घर ले आते हैं चम्पा उन्हें घर के करीब आते देख बहुत खुश होती है लेकिन घर के नजदीक पहुँचते ही उनकी पानी पुरी की थैली को कुत्ते चीन कर ले जाते हैं ये देखकर चमपा बड़ी निराश होती है तुम निराश मत हो चमपा, हम कल फिर से पानी पुरी खाने चलेंगे चमपा खुश हो जाती है उस राट बाबा और चमईली के पेट में थोड़ी तक्लीफ होती है लेकिन कैसे भी उस राट उन्हें नीदा आ जाती है सुबह होती है तो चमपा को कराने की आवाज सुनाई देती है आह, आह, उठकर देखती है तो दो बुढ़े व्यक्ति उसके बाबा और उसकी बेहन की जगा लेते हुए थे आह, आह, ये मुझे क्या हो गया दूसरा गुढ़ा अदमी इतना बुढ़ा था कि वो बोल भी नहीं पा रहा था सामने बुढ़ी दादी और बुढ़े व्यक्ति को देख वो अचंबित हो जाती है अरे दादी, आप कोन है? और यहां कैसे? और मेरी छोटी बेहन चमेली और बाबा कहा है? अरे दीदी, मैं चमेली ही हूँ, आपकी छोटी बेहन चमेली पता नहीं कैसे मैं बूरी हो गई चमेली तुम तुम इतनी बूरी कैसे हो गई मुझे नहीं पता देदी कल रात तक तो मैं और बाबा ठीक थे लेकिन आज सुबह होते ही मैं और बाबा चमेली रोने लगती है चमपा भाग कर बाहर जाती है तो देखती है कि वहाँ सभी लोग बुड़े हो चुके हैं और दर्थ के मारे करा रहे हैं हर तरफ चीखे और पुकार थी चमपा दोड़ कर रामु चाचा के घर जाती है वो भी बुड़े हो चुके थे रामु चाचा, रामु चाचा आप कहा हैं? खटिया में पड़े रामु चाचा की आवाज सुनाई दी बेटा, मैं यहाँ हूँ तुम ठीक हो हाँ, मैं तो ठीक हूँ रामु चाचा पर ये सब क्या हो रहा है? सभी लोग बुड़े कैसे हो गए? पदा नहीं बेटा कल तक तो सब बढ़िया था जबसे मोहन पानी पुरी और चाच सेंटर की पानी पुरी खाई है तबसे पेट कुछ खराब रहने लगा और आज सुभा उठा तो पुरा गाउं बुड़ा हो चुखा था और मैं भी चमपा को लगा जरूर इसमें मोहन पानी पुरी वाले का ही हाथ है वरना कोई चाच और पानी पुरी फ्री में क्यों खिलाता रात होने पर चमपा छुपकर मोहन के ठेले के पास जाती है तो वहाँ मोहन दिखाई देता है वो जोर जोर से हसरा था ये पानी पुरी नहीं मेरे रसायन का कमाल था अब मैं कभी मुढ़ा नहीं होंगा चमपा चुपके चुपके ये सब देख और सुन रही होती है अच्छा तो ये बात है मोहन खुशी में इतना पागल हो गया कि उसका रसायन का डिबबा उसके ठेले से नीचे गिर गया मगर उसने ध्यान नहीं दिया और वो अपना ठेला लेकर वहां से चला गया चमपा उस रसायन के डिबबे को उठा कर घर ले आती है अगले दिन चमपा बहुत ही स्वादिश्ट पकवान बनाती है और मोहन के पास जाती है मोहन काका मुझे भी पानी पुरी खिला दो चमपा को देख मोहन सोच में पढ़ चाता है अरे ये लड़की कैसे बच गई कोई बात नहीं आज इसकी भी उम्रचील लोंगा अरे बेटा आओ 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 तुम भी खाओ ये लो है पर एक शर्त है आप इतने दिनों से हमें फ्री में पानी पुरी और चाट की ला रहे हो इसलिए आज मैं भी आपके लिए कुछ लाई हूँ ये लीजे पहले आप मेरे हाथों से बने हुए स्वादिष्ट व्यंजन खाईए तब ही मैं पानी पुरी खाऊंगी चमपा सारे व्यंजन मोहन को दिखाती है मोहन इतने सारे स्वादिष्ट पकवानों को देखकर खुद को रोक नहीं पाता ये वस इतनी सी बात मैं अभी खा लेता हूँ जैसे ही मोहन खाना खत्म करता है वो धीरे धीरे बुढ़ा होने लगता है ये क्या हो रहा है मुझे चमपा हसती है वही जो तुमने गाउंवालों के साथ किया खुद का रसायन खुद चकर कैसा लग रहा है भूतिया पानी पुरे वारे मैं तो तब ही समझ गई थी कि दाल में कुछ काला है जब तुमने पुरे गाउं को फ्री में पानी पुरी खेलाई पानी पुरी वाला धीरे धीरे बुढ़ा होने लगता है अरे मेरा रसायन रसायन कहा गया मेरा रसायन कहा गया तुमारा रसायन तुम्हारा सारा रसायव निली स्वाजिस्ट पक्वानों के साथ तुम्हारे पेट में है और वो भूतिया मोहन पानीपुरी वाला बूढ़ा होते होते गायब हो जाता है धीरे धीरे सभी गाउवालों को उनकी उम्र वापस मिलने लगती है अरे देखो देखो मैं ठीक होने लगा मैं ठीक होने लगा मेरी उम्र वापस आ रही है चमेली और उसके बाबा भी अपनी असलिर उम्र में वापस आ जाते हैं चम्पा की ये बहादुरी देख सभी गाउवाले उसकी तारीब करते है चम्पा तुमने अकेले ही हम सब की जान बचा ली तुमने कमाल कर दिया नहीं रामु चाचा ये सब आपकी देखरेक का ही कमाल है कि मैं जल्डी ठीक हो पाई और उस भूतिया पानी पुरिवारे को सबक सिखा पाई वा चम्पा बेटा तुम्हारी चतुराई और बहादुरी से आज सारा गाउं बच गया मुझे तुम पर घर्व है बेटा तब से सारे गाउंवालों ने गाउं का नाम चम्पा नगर रख दिया